नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel online exams taiyari पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं post office recruitment 2024 के बारे में। तो दोस्तों इसकी संपूर्ण जानकारी प्राप्त करने के लिए आप हमारे इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक जरूर देखें, जिससे कि इस वीडियो की संपूर्ण जानकारी प्राप्त हो सके। तो दोस्तों चलिए बात करते हैं post office recruitment 2024, जिसकी दोस्तों ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। दोस्तों इसके आवेदन स्टार्ट होंगे 10 जनवरी से, जिसमें कोई फॉर्म फीस नहीं लगेगी। दोस्तों क्वालिफिकेशन रहने वाली है tenth twelfth graduation pass candidate इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों नई भर्ती की न्यू नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है। तो दोस्तों जो भी Post Office में जॉब करने का इच्छुक है वो इस फॉर्म को अप्लाई जरूर करें। तो दोस्तों चलते हैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो दोस्तों इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं और दोस्तों यहाँ पर दे रखा है post office new recruitment 2024। Organisation का नाम है India Post Office. और दोस्तों बात करें पोस्ट नेम की, यानी कि किस किस पोस्ट पर वैकेंसी आई हुई है। मल्टीटास्किंग स्टाफ यानी कि MTS, postman, mail guard, PA और एसए क्लर्क की। और दोस्तों इन सबको मिलाकर टोटल वैकेंसी आपकी 1,10,000। और दोस्तों इनके लिए अलग-अलग क्वालिफिकेशन है। दोस्तों किसी के लिए 10th पास है, किसी के लिए 12th पास है और किसके लिए ग्रेजुएशन पास है, ये भी आप इस नोटिफिकेशन से देख सकते हैं। और दोस्तों आपको फॉर्म अप्लाई करना है ऑनलाइन है। तो दोस्तों अब बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की। तो दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस होने वाला मेरिट बेस, यानी कि दोस्तों इसमें किसी भी प्रकार की कोई एग्जाम नहीं होने वाली, ये सीधी भर्ती है। इसमें केवल 10th और 12th और ग्रेजुएशन के आपके परसेंटेज के हिसाब से इसमें मेरिट बनेगी। और दोस्तों बात करें सैलरी की, तो दोस्तों सैलरी आपकी 18,000 से 81,000 पर मंथ है। बात करें दोस्तों एज की, तो दोस्तों मिनिमम एज है 18 ईयर, मैक्सिमम एज है 45 ईयर। और दोस्तों एज में भी नियमों के अनुसार छूट मिलने वाली है। दोस्तों बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस की, तो दोस्तों जनरल और ओबीसी 100 रुपये रखा गया है और दोस्तों अन्य अदर कैंडिडेट बिल्कुल निःशुल्क रखा गया है। और दोस्तों पेमेंट मोड आपका क्रेडिट डेबिट नेट बैंकिंग के द्वारा ऑनलाइन कर सकते हैं। बात करें दोस्तों एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, 10th 12th ग्रेजुएशन, यानी कि दोस्तों कम से कम अगर आपने 10th पास की है तो भी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की, यानी कि दोस्तों अप्लाई होना स्टार्ट होंगे जनवरी 2024 से और लास्ट डेट है इसकी जनवरी 2024 से। और दोस्तों आप इस लिंक को क्लिक करके इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन से देख सकते हैं। दोस्तों ये जानकारी थी Post Office recruitment 2024 के बारे में। तो दोस्तों ऐसी नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में जो बेल आइकन बनता है उसे प्रेस जरूर करें, जिससे कि जो भी मैं नया वीडियो लेके आऊँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट प्राप्त कर सकें। Thank you दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। Thanks for watching.